सबस्कूनियों बिसनियों ये इस अईसे तो अज सदोचि करना है को वह हमारे बादे स्कीनिफिकेंट फिगर्स ज वन घ्राइक होते हैं हम बेखेंगे लेक्चरवने ठीक है significant figures फोड़ा सा सोचते हैं यह क्या होते हैं ठीक है एक example से हम लोग start लेते हैं ठीक है आपके पास एक book है ठीक है book कि किसी student ने length measure करी है आप लोगों को एक task दिया जाता है कि आपके पास एक book है उसकी length measure कीजिए ठीक है आपको diagram में देखिए अगर इसकी diagram में आपको length नजर आ रहे हो है 29.7 cm ठीक है एक और student है वह measure करता है उसकी आती है 29.7 cm एक तीसर थर्ड स्टुडेंट भी है जो उसकी length measure करता है वह आती है 29.75 cm ठीक है अब हमाँ पास तीन answer आ गया है पहला है 30 cm दूसरा है 29.7 cm और तीसा है 29.75 cm यह तीनों स्टुडेंट्स ने length measure किया है by using scale ठीक है और्टनरी scale होता है आपको पता है scale का जो least count हो कितना होता है 0.1 mm तो अब इन में से कौन सा answer ठीक होगा ठीक है इन में से कौन सा answer ठीक होगा देखें जो पहला student था उसने महियर किया उसने महियर किया उसका answer आया 30 ठीक है उसका क्या answer आया 30 आंसर आया 38 round of values उसने use की हुई है दूसरा student था उसका answer आया है 29.7 आपको पता है जो scale scale का least count होता है 1 mm तो 29.7 ठीक है यह हमें लग रहा है इसका answer accurate होगा इसी था थर्ड स्टुडेंट है उसने जो महियर किया 29.75 अब इसमें जो फोर्थ डीजित है 5 यह हमारे पास ऐसा digit है जो हम scale से महियर नहीं कर सकते हैं ठीक है तो यह जो हमारे पास लास्ट डीजित है लास्ट वेलियो का 29.75 का फोर्थ डीजित यह हमारे पास ठीक नहीं है तो हमारा इसमें से accurate answer कौन सा वो है 29.7 तो हम significant figures को अब हम लोग define करेंगे significant figures हमारी कोई भी calculation है कोई भी answer है उसमें the digits that are known accurately ठीक है and the one estimated digit हमें जितने भी accurate digits पढ़ता होंगे और जो last है वो हम लोग estimate digits जो use करेंगे वो होगा हमारे पास significant figures ठीक है अब आपके पास देखे significant figures में आपको डाइक्राम देदर आ रही है इसमें कुछ values है इनके आपने नाम यार रखने है जो starting 0.00 इन्हें कहते है लीडिंग जीरो फिर जितने भी numbers आ जाएंगे हमारे पास 123456789 नाइन नॉन जीरो numbers होते हैं ठीक है फिर इसी तरह से हमारे पास कुछ values में जो आपको औरेंज कलर ने जीरो नदर आ रहा है वो जीरो है दो नॉन जीरो डीजिट के नमबर जीरो बिट्वीन इन बिट्वीन जीरो ठीक है इसी तरह से लास्ट में जो हमाँ पास decimal के end पर जीरो आगा उसे कहेंगे ट्रेलिंग जीरो का ठीक है इसके बाद एक important point आप लोगे यार रखना है ठीक है वह important point क्या है जितने ज्यादा significant figures होंगे जितने ज्यादा significant digits होंगे उतना ही हमारा क्या होगा आंसर ज्यादा accurate होगा ज्यादा precise होगा ठीक है अच्छा इसके बाद हम लोगोंने जो चीड़ी करनी है वो है हमारे पास rules हमारे पास rules कौन-कौन से हैं जिनके जरियर से हम लोग significant digits को measure कर सकते हैं कौन-कौन से हमारे पास rules है यब आप लोगो देख लिए आपको एक journal सा sketch नजर आ रहा है आपके पास जो starting के zeros हैं इन्हें हम लोग consider नहीं करेंगे non significant होंगे ठीक है इसी तरह जितने non zero number है वो significant है अगर zero तो digits के तर्मियान में आरेगा वो भी significant है और जो last fall है zero तो होंगे व हम लोग इन तमाम rules को turn by turn detail में study करेंगे ठीक हमारे पास total five rules है इन rules में से हमारे पास जो सबसे first rule है वो क्या है first rule है हमारे पास all non zero numbers are significant जितने भी non zero numbers है non zero numbers कोन कोन से होते हैं one से लेकर nine तक इस तमाम क्या होंगे significant होंगे इसकी example देखते है हमारे पास example है जैसे first example है one meter इसमें जो एक ही digit आ रहा है तो इसमें one significant figure है ठीक है next देख लिए जिए 92 लीटर इसमें दो डिजिट आ रहे है एक 9 और एक 2 तो इसमें two significant figures है similarly जो next value है हमारे पास 34,578 इसमें हमारे पास कितने significant figures है total five significant figures है ठीक है यह था हमारे पास first rule जिसमें क्या है तमाम non zero numbers क्या होंगे significant होंगे second rule है अगर हमारे पास कोई भी significant figures है ठीक है अगर उनके दर्मियान zero आ जाए ठीक है जैसे आपके आपके दो non zero numbers है उनके दर्मियान zero आ जाए तो उस zero को significant consider करना है ठीक है अब जैसा कि आपके पास example है one point double zero nine one और nine दो non zero number है जो significant होते हैं अब जो दर्मियान वले two zeros हैं वो इनके दर्मियान में आ रहे हैं तो जो first example में हमारे पास दर्मियान वले two zeros को भी significant consider करेंगे तो हमारे पास total four significant figures बन जाएंगे next example देखिए two three zero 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 four two three और four यह हमारे पास non zero number है जो significant होते हैं अब इनके दर्मियान में total three zeros आ रहे हैं तो इसलिए इन्हें भी हम लोग significant consider करेंगे और इस example में हमारे पास total six significant figures हैं ठीक है इसी तरह से हम next अपने third rule पर move करते हैं zero after a decimal point ठीक है जितने भी zeros decimal के बाद आएंगे जो end पर zero आ रही है ठीक है जिने prevailing zeros का नाम दियता वो zeros क्या होंगे हमारे पास significant होंगे ठीक है जैसे अब हम लोग example देखते है two point seven five zero देखें two के बाद decimal आ रहा है seven five four zero जो है last zero आ रहा है ठीक है अब last zero क्या होगा last zero जो decimal के बाद आ रहा है वो हमारे पास significant होगा और इस expression मे है इस value में हमारे पास total four significant figures है इसी तरह से next example लेते है fifty one point eight two zero decimal आ गया decimal के बाद eight eight or two है और last two zeros है अब हमें पता है जो decimal के बाद बिलकुल end पर जो zeros आएंगे वो तमाम zeros significant होंगे तो इस expression में हमारे पास total six significant figures यह significant digits है ठीक है अब हमारे पास the fourth rule fourth rule क्या है हमारे पास all zeros that act as a placeholder are not significant ठीक है हमारे पास जितने भी zeros किसी expression के start में आएंगे ठीक है 0.000123 इस तरह की जो भी expression होगी इसमें जो starting के zeros है उन्हें हम लोग क्या कहेंगे उन्हें significant नहीं कहेंगे उन्हें सिर्फ हम लोग कहते हैं place folder हमारे पास example है 0.23435 इसमें आप लिए जो starting के जीरो आ रहा है यह significant नहीं है यह सिरफ place folder के तोर पे act करेगा और इस example में हमारे पास total five significant figures हैं इसी तरह से move करते हैं अपनी next example के जाने जो है 0.0023 अब देखें 0.00 यह जो starting के three zeros हैं यह हमारे पास place holder के तोर पे act करेंगे और two three सिर्फ हमारे पास क्या है two significant digits है two significant figures है इस expression में next example देखिए zero point zero two three zero zero अब इसमें देखें दो zero start पे आ रहे हैं दो zero end पर आ रहे हैं start के two zeros हैं यह हमारे पास significant नहीं है यह हमारे पास place holder और इसी तरह से जो हमारे पास next zeros है जो end पर आ रहे हैं वह significant है हमारे पास total हो जाएंगे four significant figures ठीक है अभी तक हमने four rules study किया है पहला rule था all non zero numbers are significant फिर second rule था zero between the significant digits are also significant third हमारे पास zero after a decimal point जो हमारे एक्प्रेशन के end पर होंगे और all significant ठीक है इसी तरह से हमारे पास जो fourth rule था zero at the start of any expression ठीक है which act as placeholder are not significant next move करने से पहले हमारे पास जो fourth rule है हम इसको एक और तरह से भी simplify कर सकते हैं कैसे simplify करते हैं अब हम लोग इस fourth rule को दिखते हैं आपके पास कोई भी expression हो जिसमे एक decimal आ रहा है जैसे 0.0043 इस expression को क्या करें आप इस expression को scientific notation में convert करें जब आप इस expression को scientific notation में convert करेंगे क्या आ जाएगा 4.3 multiply by 10 raise power आपने कितने digit shift किया 1 2 3 3 digit shift किया 10 raise power minus 3 आ जाएगा 4.3 multiply by 10 raise power minus 3 अब देखें 4.3 4.3 में कितने digits आ रहे हैं 2 digits आ रहे हैं तो इस expression में हमारे पास क्या होंगे 2 significant figures होंगे ठीक है अब हम लोग last move करेंगे अपने fifth rule पर वह हैं हमारे पास जितने भी whole numbers हैं जिनके end पर एक या एक से ज्यादा zeros आ रहे हैं ठीक है इस तरह कि expression को हमको किस तरह से simplify करके बता सकते हैं इसमें कितने significant digits हैं पर चाहिए जो हमारे पास किसी large expression में जो zeros आ रहे होते हैं end पर without a decimal point ठीक है उसमें अब हमें यह confirm नहीं होता कि जो last या ending zeros हैं वो significant हैं या नहीं तो इसके लिए हम उस expression को क्या करेंगे scientific notation में convert करेंगे और फिर जो हमारे पास expression आएगी 10 raised power के इलावा वो जो expression होगी उसमें हम check करेंगे कितने digits हैं और वो हमारा answer होगा अब example देखते हैं हमारे पास first example है 15,000 ठीक है 15,000 को scientific notation में convert करें क्या हो जाएगा 1.5 x 10 raised power 4 अब देखें 1.5 1.5 में कितने digits तो हमारा answer होगा two significant digits ठीक है यह था हमारे पास fifth rule ठीक है हमारे पास आपने total कितने rules study किये five rules जो इंतहारी simple थे इन rules को हम लोग जब भी अपना कोई question करेंगे उन पर apply करेंगे ठीक है यह था हमारा आज का लेक्टर जिसने हमने significant figures को study किया उमीद है यह तमाम चीजें आपको failure होगी होगी आपको हमारा lecture पसंद आया हो तो हमारे वीडियो को like कीजिएगा हमारे channel को subscribe कीजिए अपना फ्यार रखिएगा अलाहाफिर